कभी कभी ऐसा होता है कि जो हमारे सबसे करीबी होते हैं, जिनके बिना हम ज़िंदगी के बारे में सोच भी नहीं सकते, जो हमारे सबसे बड़े अपने होते हैं, उनके द्वारा कभी कभी कुछ ऐसे फैसले ले लिए जाते हैं जो कि हमें काफ़ी ज़्यादा गलत लगते हैं। हमें ऐसा लगता है कि हमारे साथ काफ़ी गलत हुआ है उनके द्वारा। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमारे द्वारा कुछ फैसले हम ले लेते हैं अपने लिए, खुद के लिए, जिसके चलते सामने वाला जो हमारा करीबी है उसे ऐसा महसूस होता है कि हमने उसके साथ गलत किया है। और ऐसा जब होता है दो लोगों के बीच में, तो उनका जो रिलेशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब दिखने लगता है और यहाँ पर एक बहुत ही मजबूत दीवार बन जाती है और इस दीवार को तोड़ना बहुत ही मुश्किल लग जाता है। बहुत ही ज़्यादा प्यार, बहुत ही ज़्यादा समझदारी चाहिए होती है ऐसी दीवार को तोड़ने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। दोस्तों अभी अभी मैंने देखी नेटफ्लिक्स की लेटेस्ट मूवी त्रिभंग। दोस्तों इस फिल्म में आपको Kajol main lead character play करते हुए नजर आती हैं। उनके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर तन्वी आजमी, कुणाल रॉय कपूर और मिथिला पालकर भी एक एक मुख्य किरदार निभाते हुए नजर आएंगे। सबसे पहले दोस्तों बात करें कहानी के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक फैमिली ड्रामा देखने को मिलता है और ये जो फैमिली ड्रामा है इस फैमिली के तीन मुख्य मेंबर्स हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको तन्वी आजमी नजर आती हैं माता जी का किरदार प्ले करते हुए। उसके बाद यहाँ पर काजोल तन्वी आजमी की बेटी हैं और उसके बाद यहाँ पर मिथिला पालकर वो काजोल की बेटी हैं। तो दोस्तों ये तीन मेंबर हैं और इन्हीं तीन मेंबर से बनी हुई एक फैमिली है जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा परेशानी है। और सबसे बड़ी परेशानी यहाँ पर ये है कि काजोल अपने माता जी से नफरत करती हैं और वो अपने माता जी से क्यों नफरत करती हैं, क्या है इसके पीछे का वजह, ये सब कुछ जानने के लिए आपको एक घंटे पैंतीस मिनट आसपास की फिल्म देखनी पड़ेगी। अब मैं दोस्तों बात करूँ यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ों के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर जो कहानी हमको बताई गई है उस कहानी में दोस्तों इमोशन को भी बहुत ही सही तरीके से फिट किया गया है, जिसके चलते दोस्तों हम इस कहानी के साथ जुड़ते भी हैं, इमोशनल भी होते हैं। और यहाँ पर जो कैरेक्टर्स हमको देखने को मिलते हैं फिल्म के स्टार्टिंग के दस पंद्रह मिनट तक तो हम उन कैरेक्टर्स के साथ उतने अच्छे तरीके से नहीं जुड़ पाते हैं, लेकिन जैसे जैसे फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है तैसे तैसे कैरेक्टर्स के बारे में जो हमको दिखाया समझाया जाता है हम उसको देखते हैं, समझते हैं और इन कैरेक्टर्स के साथ जुड़ के इस कहानी को एंजॉय करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पर तन्वी आजमी जो किरदार प्ले करती हैं वो एक आज के नहीं पुराने ज़माने के पॉपुलर लेखक हैं जिनका सिक्का आज भी चलता है, जिनको लोग आज भी पसंद करते हैं। That's why यहाँ पर कुणाल रॉय कपूर एक बहुत ही डाई हार्ड फैन है तन्वी आजमी के, जो कि उनकी बायोग्राफी लिखना चाहते हैं और उनकी बायोग्राफी लिखने के लिए वो उनसे बराबर मिलते हैं। कई सारी चीज़ों के बारे में चर्चा होती है, बातें होती हैं और इन्हीं बातचीत में आपको कहानी के अलग अलग हिस्से देखने को मिलते हैं। सबसे पहले दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ पर कहा कि काजोल अपने माता जी से नफरत करती हैं, तो ऑब्वियसली उनके पास एक बहुत ही बड़ी वजह होगी जिसके चलते वो नफरत करती हैं। तो दोस्तों वगैरह वगैरह ये जो भी सारी चीज़ें हमको इस फिल्म में दिखाई गई हैं वो हमें कुछ न कुछ जगहों पर इमोशनल करती हैं, कुछ न कुछ जगहों पर हमको अच्छी लगती हैं। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर जितने भी कलाकार आपको देखने को मिलते हैं, तन्वी आजमी, कुणाल रॉय कपूर, काजोल, सभी का काम दोस्तों अच्छा है। कुणाल रॉय कपूर आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे इस फिल्म में, कितनी अच्छी हिंदी वो बोलते हैं इस फिल्म में, वो देख के काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। और साथ ही साथ यहाँ पर तन्वी आजमी जिस तरीके से खुले विचारों की महिला का किरदार उन्होंने प्ले किया है, जिस तरीके से वो बातचीत करती हैं, एक लेखक का किरदार जैसा उन्होंने प्ले किया है, वो भी आपको इम्प्रेस करेगा। उसके बाद दोस्तों अब अगर हम बात करें कुछ कमियों के बारे में, तो दोस्तों इस फिल्म में जो एक सबसे बड़ी कमी मुझको लगी वो ये है कि ये फिल्म एक साफ़ सुथरी फिल्म हो सकती थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर काजोल ने जो किरदार प्ले किया है वो किरदार दोस्तों बहुत ही ज़्यादा गाली गलौज का प्रयोग करता है। मतलब कि कहीं पर भी वो सीधे साधे तरीके से बात नहीं करता, हमेशा गाली देकर ही बात करता है और बहुत ही विचित्र विचित्र प्रकार की हिंदी की गालियाँ, अंग्रेजी की गालियाँ आपको यहाँ पर सुनने को मिलती हैं। दैट्स दोस्तों ये एक नेगेटिव पॉइंट मुझको लगा इस फिल्म के साथ जुड़ा हुआ। मैं मानता हूँ कि ऐसा कई लोगों के साथ हो सकता है कि शायद ये पॉइंट कई लोगों को नेगेटिव ना लगे, लेकिन एक बार सोचो कि अगर इतनी ज़्यादा गालियाँ नहीं होती तब शायद इस फिल्म को आप घर पर सभी के साथ देख भी पाते। लेकिन दोस्तों यहाँ पर गालियों का ज़्यादा होने के चलते आप इस फिल्म को घर पर सबके साथ नहीं देख पाएंगे। That's why दोस्तों यहाँ पर जो कहानी है अच्छी है, इमोशनल है, कहीं ना कहीं हमको एंटरटेन करती है, कहानी के जो किरदार हैं उनके साथ हम जुड़ते हैं, किसी के लिए इमोशनल भी फील करते हैं। लेकिन दोस्तों कुल मिला जुला कर यहाँ पर जो गाली है वो अगर नहीं होती ना तब ये फिल्म को पाँच में से चार स्टार तो पक्के थे। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर मैं इस फिल्म को three out of five star देना चाहूँगा। अगर आप लोग नेटफ्लिक्स का कंटेंट देखना पसंद करते हो तब दोस्तों इस फिल्म को आप लोग किसी भी कीमत पर मिस मत कीजिएगा। अच्छी फिल्म है, काजोल का काम भी अच्छा है, लेकिन थोड़ा गाली गलौज अगर कम होता तो शायद सोने पर सुहागा हो जाता। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर ये था मेरा रिव्यू। मेरा रिव्यू अगर आप लोग को पसंद आया तो आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।